श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आपको पता होना चाहिए कि राधा रानी के ऊपर जो विवाद चल रहा है वो बहुत ज़्यादा विशाल रूप ले चुका है, क्योंकि अब गुरुजी के ऊपर हमला करने की बात यहाँ पे कही गई है और ये बातें बाकायदा पूरे न्यूज़, हर एक न्यूज़ चैनल पे छा गई है कि गला काटने की धमकी दी गई है गुरुजी को कि अगर उन्होंने वृंदावन आकर के अपने नाक को नहीं रगड़ा तो हम उनके गला को काट देंगे। ये न्यूज़ मैंने कहाँ से सुनी है, कहाँ से पता चली है, कथा की क्या बातें हैं, ये हम लोग बात में बात करेंगे। पहले जो न्यूज़ चल रही है उस न्यूज़ को आप एंकर की भाषा में देख लो, उसके बाद आगे हम लोग बातें करते हैं, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। पंडित pradeep Mishra के खिलाफ महापंचायत हुई है। महापंचायत में संतों का गुस्सा फूटा है। चेयरमैन प्रतिनिधि ने कहा कि ब्रज आकर नाक रगड़े, नहीं तो सिर धड़ से अलग कर दिया जाएगा। महापंचायत में संतों का गुस्सा फूटा है। चेयरमैन प्रतिनिधि ने कहा है कि आकर के माफी मांगे। तो आज बाकायदा महापंचायत बुलाई गई है। संतों का गुस्सा फूटा है।
तो आप लोगों ने न्यूज़ सुनी ना, अब आप ये बताओ, एक संत ही संत को मारने पे अगर तुले हुए हैं तो मतलब ये हम समझ सकते हैं कि अपना भारत देश कौन सी दिशा में आगे जा रहा है ना। मतलब अगर कोई इंसान किसी ने किसी को कुछ कह दिया या फिर किसी भी रूप में कहा हो तो आप सभी लोगों की ये ड्यूटी है, एक दायित्व बनता है, क्योंकि आप सभी लोग सनातन धर्म को, हिंदू धर्म को प्रचार कर रहे हो, उनका प्रसार कर रहे हो, तो आप सभी एक मंच पर बैठ करके इस चीज़ को बातें कर सकते हैं। लेकिन जिस मंच की बात कही गई है कि आकर के सभी लोग वहां पर बैठें, उसी मंच से यह बात कही गई कि उनका गला काट दिया जाएगा अगर उन्होंने नाक नहीं रगड़ा। न्यूज़ सुने आप लोगों ने, मैंने अपनी तरफ से कुछ नहीं कहा, जो चीज़ें न्यूज़ में है वही मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, इसीलिए मैंने अपनी लैंग्वेज में नहीं कहा, न्यूज़ वालों के भाषा में मैंने आपको सुना दिया ताकि आपको बिलीव हो जाए मेरे ऊपर कि हाँ भैया आप सही कह रहे हैं कि ऐसी बातें इस टाइम पर चल रही हैं। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ऐसी जो भी चीज़ें चल रही हैं, पहले तो आप ये सोचिए कि एक हिंदू ही हिंदू को अगर मारेगा, एक हिंदू ही हिंदू का अगर विरोध कर रहा है, तो अपना ये भारत देश कौन सी दिशा में आगे बढ़ेगा, है ना। इन सभी चीज़ों को रोकना चाहिए। मेरे हिसाब से तो चीज़ें गलत हैं कहीं ना कहीं। अगर गुरुजी माफ़ी मांगने के लिए भी तैयार हैं, वृंदावन आने के लिए भी तैयार हैं, तो जितने भी पंचायत वहाँ पर बैठी हैं उनका ये बिल्कुल भी जिम्मेदारी नहीं बनती है कि इस तरीके से अपने मुख से, वो भी एक संत होने के नाते, अपने मुख से इस गलत भाषा का इस्तेमाल करें कि गला काट दिया जाएगा। आखिर आप गला काटने की बात करते हैं तो आप किस नाम के संत हैं, किस बात के आप संत हैं, पहले आप इसका जवाब दे दीजिए, ठीक है ना। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा ताकि ये सारी न्यूज़ सभी तक पहुंचे और सभी लोग गुरु जी के समर्थन में, हम तो हम सभी लोग तो गुरु जी के समर्थन में खड़े ही खड़े हैं, बाकी आपका भी दायित्व बनता है कि आप सभी लोग गुरु जी के समर्थन में खड़े रहें, क्योंकि उन्होंने एक हिंदू धर्म का प्रचार प्रसार किया है। शायद इसी को देख करके लोग जल रहे हैं कि इतनी भीड़ उनकी कथा में आ रही है, हम लोग ऐसे ही बैठे रहते हैं, दो चार दस लोग हमें सुनने वाले हैं। मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये सभी विरोध इसी वजह से हो रहा है। जलने की बू आ रही है, मुझे तो आ रही है, आपको नहीं आ रही है कि आ रही है, बताइएगा कमेंट सेक्शन में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।